Hello everyone, a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, last हमने इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट कवर किया था। अब हम एक और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एक्ट कवर करेंगे very quickly in this lecture. और ये एक्ट हम uh, जितना क्विकली कवर कर रहे हैं ना, मैं आपको एक बात बता दूं, उतना ही सफिशिएंट है आपके एग्जाम के लिए। बहुत ज़्यादा यहाँ पर लंबे लेक्चर ना तो बनाने का टाइम है आपके पास, ना पढ़ने का टाइम है, ठीक है। यहाँ पर ये रिवीजन पर्पस के लिए एक्ट्स के वीडियो में डाल रहा हूँ, तो पेपर से पहले ये सारे अगर आपने सुन लिए तो आपके क्वेश्चन नहीं गलत होंगे, ये गारंटी है, ठीक है जी। चलिए, सो Minimum Wages Act 1948 discuss करेंगे। मैंने पहले भी आपको बताया, ईयर्स आपने सारे दिमाग में रखने हैं ताकि एक क्रोनोलॉजी को आप अच्छे से इस्टेब्लिश कर सको, ठीक है। 1948 का ये एक्ट है। Now act के अंदर इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो हैं, ऐसे का ऐसा आपको पीडीएफ फाइल मिलेगा मार्क्ड अंडरलाइंड, ओके, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एक्सटेंड करता है होल ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया को कवर अप करेगा। अब इस एक्ट के अंदर जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है, एडोलेसेंट की डेफिनेशन यहाँ पर क्या है, जिसने अपने फोर्टीन्थ ईयर कंप्लीट कर चुका है, चौदह साल हो चुका है, बेसिकली चौदह की एज हो चुकी है, बट अट्ठारह का भी नहीं हुआ है, यानी कि फोर्टीन बर्थडे अपना उसने सेलिब्रेट कर लिया है, एटीन्थ बर्थडे अभी सेलिब्रेट नहीं किया है, तो फोर्टीन टू एटीन के बीच में जो आ गया ना, वो आपका एडोलेसेंट हो गया। एडल्ट जिसने भी अपने अभी तक एटीन ईयर, जिसने eighteen years of age complete कर लिया, जिसने अपना एटीन्थ बर्थडे सेलिब्रेट कर लिया है, वो एडल्ट आ गया। चाइल्ड में कौन आ गया, जिसने अभी अपना फोर्टीन्थ बर्थडे सेलिब्रेट नहीं किया, यानी कि चौदह साल से जो नीचे उम्र का है वो चाइल्ड की डेफिनेशन में आ गया। एडोलेसेंट कौन हो गया, फोर्टीन्थ बर्थडे सेलिब्रेट कर लिया लेकिन एटीन्थ नहीं किया, यानी कि चौदह साल का हो चुका है, अट्ठारह का नहीं हुआ। एडल्ट अट्ठारह साल का हो चुका है और चाइल्ड हो गया आपका जिसने अभी अपना फोर्टीन्थ बर्थडे नहीं सेलिब्रेट किया, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट एक्ट के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आ जाती है आपकी वेजेस की डेफिनेशन। तो वेजेस बेसिकली रेम्यूनरेशन हो गया, जो आप बेसिकली वो पैसा जिसको आप टर्म्स ऑफ मनी के अंदर एक्सप्रेस कर सकते हो वो आपकी वेज होता है। और वेज एक्ट के अंदर आपने ये ध्यान में रखना है कि हाउस रेंट अलाउंस जो है ना वो वेजेस की डेफिनेशन में इंक्लूडेड रखा गया है। हाउस रेंट अलाउंस को वेजेस की डेफिनेशन के अंदर इंक्लूड रखा गया है। 1957 के अंदर ये जो है थ्रू एन अमेंडमेंट इस पॉइंट को इंसर्ट किया गया था। आप जब कोड ऑन वेजेस पढ़ते हो तो उसके अंदर हाउस रेंट अलाउंस को कहीं ना कहीं वेजेस के आपको बाहर दिखेगा, लेकिन house rent allowance wage act के अंदर इट इज इंक्लूडेड, ओके। अब इसके अंदर क्या-क्या इंक्लूडेड नहीं है, what is not included as per the wages act.
सबसे पहले तो वैल्यू ऑफ हाउस एकोमोडेशन। अब आप कहोगे कि सर हाउस रेंट अलाउंस और हाउस एकोमोडेशन कंफ्यूज हो रहे हैं हम, कि हाउस रेंट अलाउंस आप कह रहे हो कि वेजेस का पार्ट है, हाउस एकोमोडेशन आप कह रहे हो कि वेजेस में इंक्लूड नहीं होगा। दो चीजें होती हैं, एक होता है कि आपको ना कंपनी एज अ अलाउंस कुछ पैसे देती है हर महीने, पांच हजार दस हजार, depending on the city you are living. अब कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उस पांच हजार रुपये से घर कहाँ पर किराए पर ले रहे हो। आप चाहे बीस हजार रुपये का किराया, किराए का घर लो, तीस हजार का लो, पचास हजार का लो, बंगला लो एक लाख रुपए के किराए पे, कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता। उसने आपको दस हजार रुपये दे दिए कि ये तेरा भाई एच आर ए है, हाउस रेंट अलाउंस है। एक तो वो चीज़ होगी जो वो आपको कैश में दे रहा है। दूसरा क्या होता है, जैसे कई बैंक्स वगैरह में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या बहुत सारे सरकारी दफ्तरों में क्या होता है, आपको ना हाउस एकोमोडेशन घर दिया जाता है, ठीक है, सरकार की तरफ से ही सरकार के क्वार्टर बने होते हैं, वो पूरे पूरे कॉलोनियां बनी होती हैं सरकार की, जहां पर सारे घर उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं, वहां पर आपको एक घर दे देते हैं। तो उस घर के लिए ना सरकार कुछ ना कुछ चार्ज जो है वो आपकी, अ, जो बेसिकली वो वैल्यू आपको बहुत कम प्राइस पे दी जाती है, ठीक है। जो मार्केट के अंदर रेंट होता है उस उतना रेंट नहीं लेती ना सरकार, तो एक तरीके से आपको कंसेशनल रेट के ऊपर वो हाउस एकोमोडेशन दे रही है। तो फिर वो जो हाउस एकोमोडेशन आपको मिल रही है ना, फॉर एग्जांपल मार्केट के अंदर दस हजार रुपये रेट है, उसी तरह के घर को अगर आप किराए पे लेते हो तो दस हजार रुपये किराया है, ठीक है, लेकिन सरकार आपको फ्री में दे रही है, तो एक तरीके से है तो वो आपकी कमाई, नहीं तो आपको कहीं ना कहीं जाकर के दस हजार रुपये किराया देना पड़ता। बट ये जो हाउस एकोमोडेशन की वैल्यू है ना, वो आपकी वेजेस के अंदर इंक्लूड नहीं होती। सब ऐसे ही सरकार अगर आपको लाइट सप्लाई कर रही है कंसेशन पे, वाटर दे रही है, मेडिकल अटेंडेंस दे रही है, तो वो सब वेजेस का पार्ट नहीं है। कोई भी अमेनिटी या सर्विस एक्सक्लूडेड बाय जनरल और special order of the appropriate government. सरकार ने कोई ऑर्डर निकाल दिया कि हाँ भाई हम, अ, चाहते हैं कि ये वेजेस का पार्ट नहीं रहे। उसके बाद पेंशन फंड या प्रोविडेंट फंड में जो भी एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन जा रहा है या किसी और सोशल इंश्योरेंस स्कीम के अंदर एम्प्लॉयर कोई पैसा कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो उस केस में वो पैसा भी एम्प्लॉय की वेजेस में ऐड नहीं होगा। कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस एम्प्लॉय को दिया जा रहा है या ट्रैवलिंग कंसेशन दिया जा रहा है, जैसे टीए बनता है ना, एम्प्लॉय ऑफिस के काम से कहीं बाहर जा रहा है तो टीए बनता है, वो भी आपके, अ, वेजेस का पार्ट नहीं रहता है। उसके बाद any sum paid to the person employed to defray special expenses entailed on him by the nature of his employment. नौकरी ऐसी है कि उसको अलग-अलग और खर्चे करने पड़ रहे हैं, तो वो खर्चा जो उसको मिल रहा है because of his nature of employment. अब फॉर एग्जांपल कोई सेल्स पर्सन है, उस सेल्स पर्सन को बहुत ज़्यादा डेली ट्रैवल करना पड़ता है, या कोई सर्विस प्रोवाइडर है उसको बहुत ज़्यादा डेली ट्रैवल करना पड़ता है, तो उसके ट्रैवलिंग का जितना खर्चा है, उसका खाने का पीने का सब खर्चा जो उसको मिल रहा है डेली, वो उसकी वेजेस का पार्ट नहीं है। उसके बाद कोई भी ग्रेचुटी पे की जा रही है एम्प्लॉय को, बेसिकली जो रिटायरमेंट पे बेनिफिट प्रोवाइड किए जाते हैं, वो भी उसकी वेजेस का पार्ट नहीं रहेगा। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोविजन इस एक्ट के अंदर जो आ जाता है that is related to fixing of minimum rate of wages. तो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस कौन फिक्स करता है? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अगर वो क्वेश्चन में कहे कि भाई हर जगह पर सिर्फ केंद्र सरकार ही मिनिमम रेट फिक्स करती है, ऐसा नहीं है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट यानी कि स्टेट लेवल के एरियाज में स्टेट गवर्नमेंट फिक्स करेगी और सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल के एरियाज में सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो फिक्स करेगी minimum rate of wages. Okay, दो फ्लोर वेजेस का एक कंसेप्ट होता है जो कोड ऑन वेजेस के अंदर भी हमने डिस्कस किया था। बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट एक लेवल ऑफ वेज डिसाइड कर देती है उसके अंदर, और स्टेट गवर्नमेंट उन फ्लोर वेजेस से अपनी मिनिमम रेट को नहीं कम कर सकती। नेक्स्ट पॉइंट, ये, अ, पॉइंट जो है इसमें से क्वेश्चन पेपर में पूछा भी जा चुका है। तो बेसिकली, अ, एक्ट क्या बोलता है कि सरकार को हर थोड़े-थोड़े टाइम में जो मिनिमम रेट है उसको रिवाइज करना होगा, क्योंकि थोड़े-थोड़े टाइम में जैसे जैसे देश तरक्की करेगा वैसे वैसे महंगाई बढ़ेगी, ठीक है। तो हर थोड़े टाइम में, अ, वेजेस को रिवाइज करना है, और ये जो रिवीजन का वेजेस, अ, जो वेज रेट को रिवाइज करने वाला जो पीरियड है ना, ये पाँच साल से ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो एक्ट सरकारों के ऊपर एक तरीके की एक जिम्मेदारी दे रहा है कि हर पाँच साल में आप जो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस है उसको रिवाइज कीजिए। ये क्वेश्चन पेपर के अंदर पूछा जा चुका है, ठीक है जी। अब जिम्मेदारी तो सरकार के ऊपर है कि हर पाँच साल में मिनिमम रेट ऑफ वेजेस वो डिसाइड करे, बट कई बार क्या होता है ना, किसी पर्टिकुलर शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट में, शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट यानी कि वो एम्प्लॉयमेंट्स जो इस एक्ट के शेड्यूल वन के अंदर लिखी हुई हैं, ठीक है, जिसके लिए मिनिमम रेट ऑफ वेज सरकार को फिक्स करनी है, वो लिस्टेड है पूरा। अब हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर स्टेट के अंदर उस पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर कोई शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट है, फॉर एग्जांपल एक्स, ठीक है, और इस एक्स नाम की एम्प्लॉयमेंट के लिए ज्यादा लोग काम करने वाले ही नहीं है उस स्टेट में, इंडस्ट्री नहीं है एक्स की उस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर, और हजार से भी कम एम्प्लॉय एम्प्लॉयड है या एंगेज्ड है इस पर्टिकुलर काइंड ऑफ एम्प्लॉयमेंट में, तो उस केस में अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, जैसे for example state state government हो गई ना उस केस में, तो स्टेट गवर्नमेंट अपने आप को रिफ्रेन कर सकती है from fixing minimum rate of wages, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर कोई, अ, इतनी ज्यादा वो शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट एस्टैब्लिश्ड ही नहीं है, हजार से कम लोग एम्प्लॉयड हैं। हाँ, अगर हजार से ज्यादा लोग एम्प्लॉयड हैं उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के अंदर, तो फिर उनको, अ, जो, अ, Minimum Wages है वो फिक्स करनी पड़ेगी। ये वन थाउजेंड एम्प्लॉयज वाला पॉइंट जो है थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। उसके बाद जो मिनिमम रेट होता है, अब मिनिमम रेट किस हिसाब से फिक्स होगा? देखो, काम दो तरीके से होते हैं, एक तो टाइम के हिसाब से होता है, ठीक है, कि भाई टाइम के हिसाब से हर घंटे काम किया उसके पैसे, हर रोज के पैसे, हर वीक के पैसे, हर मंथ के पैसे, ठीक है। या तो वेजेस इस तरीके से होती हैं कि भाई रोज की, रोज के इतने पैसे हैं, या महीने की सैलरीज होती हैं जैसे। तो एक तो हो गया इस तरीके का सिस्टम जिसको हम बोलते हैं टाइम वर्क।
तो सरकार एक तो minimum rate of wages time के हिसाब से फिक्स कर देगी भाई रोज के इतने पैसे। अब एक दिन के अंदर सरकार minimum number of working hours भी फिक्स करेगी, वो भी हम आगे देखेंगे कि भाई दस घंटे का एक दिन होना चाहिए या बारह घंटे का, और इस बारह घंटे के दिन के इतने हर रोज के पैसे होने चाहिए या महीने के इतने दिनों के इतने पैसे होने चाहिए। एक तो ये सिस्टम हो गया। दूसरा होता है पीस के हिसाब से, जिन ऑर्गेनाइजेशंस में, जिस जिन इंडस्ट्रीज में पीस की मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से लोगों को पैसे दिए जाते हैं, वहां पर पीस रेट के ऊपर भी सरकार जो है Minimum Wages फिक्स कर सकती हैं। ठीक है, अब कई एरियाज में ऐसा भी हो सकता है कि एम्प्लॉय जो है वो पीस वर्क के ऊपर एम्प्लॉयड हो, लेकिन सरकार बोल दे कि नहीं भैया इसको जो पैसा मिलेगा वो मिनिमम रेट मिलना चाहिए टाइम के हिसाब से। ठीक है, कि भाई एक पीस को बनाने में दो घंटे लग रहे हैं, तो पीस रेट सरकार ने फिक्स नहीं किया हुआ या डिफिकल्ट है पीस रेट फिक्स कर पाना उस केस में, तो सरकार बोल देगी कि इसको भी आप टाइम रेट के हिसाब से पैसा दोगे। ठीक है, ओके। उसके बाद जी, और ओवर टाइम वर्क के लिए जो हम, अ, टर्म यूज करते हैं वो हम टर्म यूज करते हैं ओवर टाइम रेट। ठीक है, उसमें हम टर्म यूज करते हैं ओवर टाइम रेट। अब जब minimum rate of wages fix हो रही हैं तो सरकार देखो अलग-अलग minimum rate of wages fix कर सकती है अलग-अलग एम्प्लॉयमेंट्स के लिए। ज़रूरी नहीं है कि दस तरह की अगर नौकरियां हैं, दस तरह की एम्प्लॉयमेंट्स हैं, अलग-अलग इंडस्ट्री होती है ना भाई, कोई सिगरेट बना रहा है, कोई इंड-, अ, कोई, अ, जो है वो आयरन बना रहा है, फिर कोई कपड़ा बना रहा है, तो अलग-अलग तरह की एम्प्लॉयमेंट्स हैं। तो हर एम्प्लॉयमेंट के लिए डिपेंडिंग ऑन कि भाई उसका नेचर ऑफ वर्क कैसा है, ठीक है, उसके हिसाब से अलग-अलग शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट्स के लिए अलग-अलग मिनिमम रेट सरकार सेट कर सकती है। ठीक है, सेम शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट में सेम काइंड ऑफ इंडस्ट्री के अंदर डिफरेंट क्लासेस ऑफ वर्क होते हैं। ठीक है भाई, अब आप एक पर्टिकुलर पर्सन, एक कोई सुपरवाइजर है उसकी तनख्वाह और एक कोई for example, uh, uh, labour, manual labour का काम कर रहा है उसकी तनख्वाह, उसका मिनिमम रेट तो सेम नहीं फिक्स कर सकते ना, तो वो भी हो सकता है। उसके बाद एडल्ट का अलग मिनिमम रेट फिक्स हो सकता है, एडोलेसेंट्स के लिए अलग हो सकता है, चिल्ड्रन के लिए अलग हो सकता है और अप्रेंटाइसेस के लिए अलग हो सकता है। तो ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, अब जैसे वो क्वेश्चन के अंदर डाल दे कि as per the Minimum Wages Act the minimum rate of wages must be similar for all scheduled employments, या minimum rate of wages must be similar for all classes of work in in same scheduled employment. तो वो आपको ब-, पूछेगा भाई बताओ करेक्ट है या इनकरेक्ट है। डिफरेंट लोकेलिटीज के हिसाब से मिनिमम रेट फिक्स किया जा सकता है। हर एरिया के अंदर भाई वहां पर खर्चा किस हिसाब का है। ठीक है, अब महाराष्ट्र में दो रीजन है, एक है मुंबई और एक होगा आपका फॉर एग्जाम्पल नासिक, दोनों के अंदर खर्चा सेम नहीं होगा, दोनों के अंदर महँगाई अलग अलग है, तो सेम एम्प्लॉयमेंट के अंदर लोकेलिटी के हिसाब से मिनिमम ये आपको देखने को भी मिलता है। हाउस रेंट अलाउंस के अंदर आपको अगर बॉम्बे में आप नौकरी कर रहे हो तो वहाँ पर आपको कंपनी ज़्यादा हाउस रेंट अलाउंस देती है, वहीं अगर आप पंचकुला में आकर के नौकरी करोगे तो आपको कम हाउस रेंट अलाउंस देना पड़ेगा। ठीक है जी। Now minimum rate of wages, जैसे कि मैंने आपको बताया, वो घंटे के हिसाब से भी सरकार फिक्स कर सकती है, डे के हिसाब से भी या मंथ के हिसाब से भी। ठीक है, या इससे भी अगर कोई लार्जर पीरियड है वो सरकार टाइम टू टाइम बता देगी कि हाँ भाई दो महीने की हम मिनिमम वेज सेट कर रहे हैं, तीन महीने की मिनिमम वेज सेट कर रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोविजन आ जाता है एडवाइजरी बोर्ड का। अब एडवाइजरी बोर्ड का काम क्या होता है? एडवाइजरी बोर्ड वेरियस कमिटीज बनती हैं, सब कमिटीज बनती हैं जो time to time minimum rate of wages की रिवीजन वगैरह में एडवाइस करती हैं, डिसाइड करती हैं, सरकार को हेल्प करती हैं। तो ये जो वेरियस कमिटीज और सब कमिटीज बन रही हैं, दोनों सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल में ये एडवाइजरी बोर्ड बनता है। तो इन एडवाइजरी बोर्ड का काम ही होता है कि ये इन कमिटीज और सब कमिटीज का जो काम है उसको कोऑर्डिनेट करने में हेल्प करे और सरकार को, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को सुटेबल लेवल के ऊपर एडवाइस प्रोवाइड करे in fixing and revising of minimum rate of wages. Okay, तो ये स्टेट के केस में स्टेट गवर्नमेंट अपना एडवाइजरी बोर्ड बनाएगा, सेंट्रल के केस, सेंटर के केस में सेंट्रल गवर्नमेंट अपना एडवाइजरी बोर्ड बनाएगा। अब सेंटर का जो एडवाइजरी बोर्ड है उसको हम बोलते हैं सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड। इसका काम है ये सेंटर और स्टेट दोनों को एडवाइस करता है मिनिमम रेट ऑफ वेजेस में और कोऑर्डिनेशन के अंदर। सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड का कॉन्स्टिट्यूशन या कॉम्पोजिशन ये इंपॉर्टेंट है। सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड का कॉम्पोजिशन आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जितने भी मेंबर हैं सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड के उनको सेंट्रल गवर्नमेंट ही चुनता है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट खुद नॉमिनेट करता है। इसके अंदर एम्प्लॉयर्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं और एम्प्लॉयज के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। ठीक है, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज के रिप्रेजेंटेटिव होंगे और दोनों के इक्वल होंगे नंबर में। ये तो मैंने आपको टाइम एंड अगेन बताया ही है, जहां पर भी दोनों एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के रिप्रेजेंटेटिव है ना वो इक्वल ही रखे जाएंगे। तो दो लोग तो ये हो गए एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय, उसके बाद इंडिपेंडेंट पर्सन्स भी इसके अंदर होंगे, लेकिन इंडिपेंडेंट पर्सन्स का जो टोटल नंबर है ना वो वन थर्ड से ऊपर नहीं होना चाहिए of the total strength of the advisory board. For example अगर एडवाइजरी बोर्ड की स्ट्रेंथ जो है वो पंद्रह लोगों की है तो पंद्रह में से ज्यादा से ज्यादा इंडिपेंडेंट पर्सन कितने हो सकते हैं, वन थर्ड, दैट इज फाइव, उससे ज्यादा नहीं हो सकते। और जो चेयरमैन होगा इस बोर्ड का वो इंडिपेंडेंट पर्सन्स में से ही चुना जाएगा। ठीक है, कंफ्लिक्ट को अवॉइड करने के लिए कि भाई ये तो एम्प्लॉयर्स का चेयरमैन है या एम्प्लॉयज का चेयरमैन है, इंडिपेंडेंट बंदे को ही चेयरमैन बनाया जाएगा आपके एडवाइजरी बोर्ड का। ठीक है, अब एडवाइजरी बोर्ड के अलावा वेरियस कमिटीज और सब कमिटीज भी होती हैं। ठीक है जी, अब जो ये कमिटीज होती हैं ये बनाई जाती हैं अगेन एडवाइजरी बोर्ड को असिस्ट करने के लिए, सरकार को असिस्ट करने के लिए। ये कमिटीज भी सरकार बनाएगी, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, सेंटर के केस में सेंटर और स्टेट के केस में स्टेट।
एक्ट बोलता है कि इन कमिटीज के अंदर भी सेम कॉम्पोजिशन फॉलो करेगा जो एडवाइजरी बोर्ड में होता है, ठीक है। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, दोनों इक्वल होने चाहिए नंबर में। इंडिपेंडेंट पर्सन्स होंगे जो वन थर्ड से ज्यादा नहीं होने चाहिए टोटल स्ट्रेंथ के, और इंडिपेंडेंट पर्सन्स में से ही एक बंदा चेयरमैन बन जाएगा जिसको अप्रोप्रिएट कमिटी चुनेगी। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि क्या वेजेस काइंड के अंदर दी जा सकती हैं। तो एक्ट पहले तो सिंपल बात बोलता है कि देखो जी, जो भी मिनिमम वेज पे होनी चाहिए ना वो कैश के अंदर पे होनी चाहिए, पैसा देना है, रोकड़ा, ठीक है। लेकिन कई एरियाज में इंडिया के, स्पेशली अगर आप नॉर्थ ईस्ट साइड चले जाओ या कहीं ट्रेडिशनल एरियाज में चले जाओ, वहां पर कस्टम होता है कि आप जो वेजेस है वो पूरे तरीके से या होली और पार्टली काइंड में पे करते हो। तो ऐसे एरियाज के कस्टम और कल्चर को ध्यान रखते हुए इस, जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, यानी कि वहाँ की जो सरकार है, अगर उसको लगता है नहीं भैया ये सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए और कस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो ऑथराइज कर भी सकते हैं कि काइंड में वेजेस प्रोवाइड की जाए, ठीक है। तो इसमें कोई बहुत ज़्यादा हार्ड इसके ऊपर सरकार नहीं होती है कि नहीं कैश में ही देना देना है, ठीक है। उसके बाद अब हमने ये तो कह दिया कि भाई घंटे की तनख्वाह, दिन की तनख्वाह फिक्स होती है। जो ये आपका Minimum Wages Act है ना, वो बोलता है कि सरकार के पास पूरा अधिकार है कि वो एक normal working day, normal working day कि भाई रोजाना में आप जब नॉर्मली काम कर रहे हो तो कितने घंटे आपका काम होना चाहिए, ठीक है। तो सरकार अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अगेन स्टेट के केस में स्टेट और सेंटर के केस में सेंटर जो है वो आपके number of hours of work fix कर सकती है। और ये जो टोटल घंटे आपके फिक्स होंगे ना, फॉर एग्जाम्पल दस घंटे हैं, इसके अंदर सरकार आपको ये भी बताएगी कि क्या इंटरवल्स हैं, ठीक है, जो ब्रेक वगैरह आपको मिलना है, जैसे भाई पंद्रह मिनट चाय के, एक घंटा लंच का, इस टाइप के, ओके। साथ ही साथ यहाँ पर एक और चीज़ है कि आपको डे ऑफ रेस्ट मिलेगा। कानून क्या कहता है कि हर सात दिन में आपको डे ऑफ रेस्ट प्रोवाइड करना है हर एम्प्लॉय एम्प्लॉय को। और ये जो डे ऑफ रेस्ट जैसे जनरली संडे को प्रोवाइड किया जाता है, हर सात दिन में एक छुट्टी प्रोवाइड करनी है। और ये जो एक छुट्टी आप प्रोवाइड कर रहे हो इसके लिए आप पैसे नहीं काटोगे, ये एक तरीके की पेड लीव या पेड हॉलीडे जो है वो आप प्रोवाइड कर रहे हो। और अगर आप जो ये पेड हॉलीडे है, फॉर एग्जांपल जो संडे है, इस दिन अगर बंदे से काम कराते हो तो आपको उसको ओवर टाइम रेट के ऊपर पैसा देना पड़ेगा, आपको उसको ओवर टाइम रेट पे पैसा देना पड़ेगा। ओवर टाइम की अगर हम बात करें तो ओवर टाइम हर घंटे का पैसा होगा, हर घंटे का पैसा होगा, जितना भी उसने अपने नॉर्मल वर्किंग आवर से ज्यादा काम किया है उतना उसको पैसा मिलेगा। और ओवर टाइम रेट जो है वो भी appropriate government time to time set कर सकती है, ठीक है। तो जो भी हायर रेट होगा ना, वो किसी कानून में सरकार ने बोल दिया कि भाई ओवर टाइम रेट ये होना चाहिए या इस कानून के अंदर, अ, नोटिफिकेशन निकाल दी, तो जो भी हायर होगा वो as over time rate pay करना पड़ेगा। कोड ऑन वेजेस के अंदर तो क्लियरली लिखा ही है कि कम से कम दो गुना होना चाहिए, टू टाइम्स होना चाहिए नॉर्मल वेजेस का, है ना। अब दूसरी कंडीशन आ जाती है, एक सिचुएशन आ जाती है कि अगर दस घंटे काम करने का है, ठीक है, दस घंटे नॉर्मल वर्किंग डे है, लेकिन वर्कर ने सिर्फ पांच ही घंटे काम किया, तो उसमें दो सिनेरियो बनते हैं कि एक तो जो वर्कर है उसने काम उसके पास काम था ही नहीं, employer was not able to provide him the work, ठीक है, उसके पास कोई काम ही नहीं था और इस वजह से वो काम नहीं कर पाया, इस वजह से वो फ्री बैठा था। तो उस केस में तो जो उसको वेजेस मिलेंगे वो फुल नॉर्मल वर्किंग डे के मिलेंगे, ठीक है। फिर उस केस में जो एम्प्लॉयर है वो पैसे डिडक्ट नहीं कर सकता कि नहीं भैया तू पाँच, अ, घंटे ही तूने काम किया, बाकी के पाँच घंटे तू फ्री बैठा था तो तुझे सिर्फ पाँच घंटे का नहीं, उस केस में उसको पूरा पैसा देना पड़ेगा। हाँ, अगर काम उसकी अनविलिंगनेस की वजह से रुका है कि वो, वो काम ही नहीं करना चाह रहा, एम्प्लॉयर ने उसको काम प्रोवाइड किया लेकिन वो काम ही नहीं करना चाह रहा, तो उस केस में फिर वेजेस डिडक्ट किए जा सकते हैं या कोई और सर्कमस्टेंस जो government time to time list कर सकती है। उसके बाद अब ऐसा भी होता है कई बार, जैसे दो अलग-अलग कैटेगरीज ऑफ वर्क हैं, जो ये सिक्सटीन्थ क्लॉज है ये बेसिकली क्या बात बोल, बोल रहा है, for example there is a type of work called A और there is a type of work called B, इन दोनों के लिए जो मिनिमम रेट ऑफ वेजेस है वो अलग-अलग है, इसके लिए सौ रुपये घंटा है और इसके लिए दो सौ रुपये घंटा है। एक पर्टिकुलर पर्सन है एक्स, उसका आठ घंटे का नॉर्मल वर्किंग टाइम है, आठ घंटे वो काम करता है, चार घंटे वो ए को देता है और चार घंटे वो बी को देता है। तो अल्टीमेटली अब इसके अंदर क्या होगा, तो इसको जो सैलरी मिलेगी वो किस हिसाब से, इसकी जो वेज होगी वो किस हिसाब से होगी। अगर एम्प्लॉयर की सुनने लगे तो एम्प्लॉयर तो बोलेगा ए के हिसाब से इसके मिनिमम रेट ऑफ वेजेस होने चाहिए सौ रुपये और आठ घंटे इसने काम किया है तो आठ सौ रुपये इसके दिन के हो गए। बट एक्ट क्या बोलता है, एक्ट बोलता है कि जितना जितना घंटा इन्होंने जिस जिस एरिया को टाइम दिया है ना उसके हिसाब से इसका वेज कैलकुलेट होगा। अगर इसने चार घंटे ए जॉब परफॉर्म किया जिसके लिए सौ रुपये पर घंटा इसको मिलता है तो चार इंटू सौ हो गया चार सौ रुपये, और बी के लिए दो सौ रुपये है तो चार इंटू दो सौ हो गया आठ सौ रुपये। तो इसका जो दिन का वेज बनेगा वो बारह सौ रुपये बनना चाहिए उस हिसाब से, ठीक है। तो अगर टू और मोर क्लासेस ऑफ वर्क है तो उसमें आपको उसी अकॉर्डिंग जो है वो पेमेंट करना है। आप सिंगल को या एवरेज आउट भी नहीं कर सकते। अब फॉर एग्जांपल एम्प्लॉय यहाँ पर बोले अच्छा चल तूने ए और बी परफॉर्म किया है तो ए प्लस बी, अब इस केस में तो ए प्लस बी और वो डिवाइड बाय टू करेगा तो सेम ही आएगा, ठीक है। तीन सौ डिवाइड बाय टू कर देगा अगर वो, तो आपका कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ रुपये आ जाएगा। और फिर डेढ़ सौ को आप अगर, अ, एट से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू बारह सौ ही आएगी, बट जहाँ पर और भी, अ, कैटेगरीज आ जाएंगी इसके अंदर तो वहाँ पर फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। नेक्स्ट आ जाता है अगर किसी पर्टिकुलर टाइप ऑफ वर्क में पीस वर्क के बेसिस पे वेजेस सेट किए जाते हैं, लेकिन उस पर्टिकुलर जॉब के लिए सरकार ने minimum time rate of wage नहीं, मिनिमम पीस वर्क रेट नहीं सेट किया है, तो फिर टाइम रेट के हिसाब से ही उसको, अ, जो है Minimum Wages दिए जाएंगे। ये पॉइंट भी ऑलरेडी हम, अ, डिस्कस जो है वो कर चुके हैं।
क्लेम की अगर हम बात करें तो इसके अंदर क्लेम्स के लिए सरकार जो है नोटिफिकेशन के थ्रू अपॉइंट करेगी किसी कमिश्नर को, जो कमिश्नर फॉर वर्कमैन कंपनसेशन होता है या सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई ऑफिसर जो एज अ लेबर कमिश्नर एक पर्टिकुलर रीजन के अंदर काम कर रहा है, या किसी स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी officer, but labour, labour commissioner से नीचे रैंक का नहीं होना चाहिए। तो इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर क्लेम सुनने के लिए जो मिनिमम रैंक रिक्वायरमेंट है वो लेबर कमिश्नर की है, लेबर कमिश्नर से नीचे का रैंक नहीं होना चाहिए। प्लस एनी अदर ऑफिसर जिसके पास जज का एक्सपीरियंस हो, ऑफ अ सिविल कोर्ट या फिर स्टिपेंडरी मजिस्ट्रेट हो, then they can hear the claims. Okay, अब इसके केस में क्या होता है ना, एक तो होता है कि द पर्सन जो एग्रीव्ड पर्सन है, जो एम्प्लॉय है, वो अपना क्लेम खुद लेकर के जाए, ठीक है। बट कोड या ये जो एक्ट है ये क्या बोलता है कि सिर्फ एम्प्लॉय के, एम्प्लॉय तो अपना क्लेम लेकर के जा ही सकता है, उसके अलावा कोई और लीगल प्रैक्टिशनर या उसकी जिस ट्रेड यूनियन का वो मेंबर है वो पर्टिकुलर एम्प्लॉय, उस ट्रेड यूनियन का ऑफिशियल, ओके, या फिर जो इंस्पेक्टर है इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर अपॉइंटेड, वो भी सो मोटो एक्शन लेकर के एप्लीकेशन फाइल कर सकता है। लेकिन कंडीशन क्या है कि एप्लीकेशन जो है वो सिक्स मंथ्स के अंदर, जब क्लेम अराइज हुआ उसके छः महीने के अंदर अंदर जो है एप्लीकेशन देनी होगी, ठीक है। अब क्लेम अगर फॉर एग्जांपल क्लेम है related to minimum rate of wages से कम पैसा दिया कि भाई सौ रुपये होना चाहिए रोज का मिनिमम रेट ऑफ वेज सौ रुपये, बट पचास रुपये के हिसाब से ही दिया, तो उस केस में जो हियरिंग अथॉरिटी है उसको लगता है हाँ जो मिनिमम रेट है उसके हिसाब से पैसा नहीं दिया गया, तो वो एम्प्लॉयर को दो चीज़ें बोल सकती है। एक तो वो बोलेगी कि भाई जितना इसका पैसा बाकी है जो मिनिमम रेट के हिसाब से मिलना चाहिए, एक तो वो पैसा इसको दे, उसके साथ साथ अथॉरिटी एम्प्लॉय को कंपनसेशन भी दिला सकती है, और ये कंपनसेशन दस गुना तक हो सकता है, ठीक है, जितनी कमी थी उसका टेन टाइम्स तक हो सकता है। उसके अलावा मिनिमम रेट ऑफ वेजेस के अलावा अगर कोई और क्लेम है तो उस केस में जो है कंपनसेशन अगेन अथॉरिटी को जो भी फिट लगेगा वो कंपनसेशन वो अनाउंस कर सकती है, नॉट एक्सीडिंग टेन रुपीज़। ये काफ़ी पुराना एक्ट है इसीलिए दस रुपये आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत कम है, बट उस टाइम के हिसाब से बहुत ज़्यादा था। एंड और कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट इस एक्ट के अंदर देखते हैं अगर हमारे पास है कि नहीं। ओके, सो इस एक्ट के अंदर तो यही आ, हमारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं, और अगर Minimum Wages Act के अंदर जितने प्रोविजंस मैंने अभी आपको कराए हैं, हार्डली हमने शायद फिफ्टीन मिनट्स लिए होंगे, और ये पंद्रह मिनट अगर आपने अब ये वीडियो देख लिया ना और Minimum Wages Act में से कोई क्वेश्चन आ गया तो वो आपका गलत नहीं होगा, ये गारंटी है, ठीक है। बस सुनना ध्यान से है, दो बार सुन लो चाहे इस वीडियो को, लेकिन फैक्ट्स को सुनते सुनते ही याद कर लो। ओके, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.